हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो फ्रेंड, आज हम लोग क्लास टेन के साइंस का फाइनल मॉडल सेट का दूसरा पार्ट को देखने वाले हैं। इस मॉडल सेट में भी हम लोग अत्यंत ही महत्वपूर्ण, मोस्ट इंपोर्टेंट, वस्तुनिष्ठ क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके बोर्ड एग्जाम में आपको जो है ना साइंस में 80 में 80 दिलाएगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके एग्जाम में यहाँ पे विज्ञान से एक भी प्रश्न ना छूटे तो इस क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आज की इस क्लास में हम लोग जितने भी क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए हैं ना, सभी क्वेश्चंस आपका एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पर आधारित है, इसलिए क्लास काफी शानदार होने वाला है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज दोस्तों फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े तो फटाफट से मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कर लीजिए। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. Simple इस नंबर को सेव करना है और आपको बोलना है कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। तो ये क्लास काफ़ी शानदार है, देखिएगा आज का फर्स्ट पर्सन के साथ वीडियो को प्रारंभ किया जा रहा है। जो आज का जो फर्स्ट पर्सन है ना आपके बोर्ड एग्जाम में गत वर्ष में काफी बार पूछा जा चुका है, यानी कि मोस्ट इंपोर्टेंट 2023 के लिए। तो फ्रेंड प्रश्न ये रहा है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो लेंस की क्षमता होता है ना, पावर ऑफ डायोप्टर, इसका एसआई यूनिट पूछ रहा है आपसे, ठीक है, क्या होता है। तो फ्रेंड जो लेंस की क्षमता का जो एसआई मात्रक होता है ना, क्या होता है, डाइऑप्टर होता है। और डाइऑप्टर को हम लोग कैपिटल डी के द्वारा दिखाते हैं, यानी कि लेंस की क्षमता का जो प्रचलित एसआई मात्रक है ना दोस्तों, क्या है, डाइऑप्टर है। इनके अलावा लेंस की क्षमता का और भी एसआई मात्रक होते हैं, जैसे कि प्रति मीटर हो गया, मीटर इनवर्स हो गया, ये दो भी होते हैं। और ये आपका प्रचलित एसआई मात्रक होते हैं लेंस की क्षमता का डाइऑप्टर, इसे आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ये भी प्रश्न जो ना गत वर्ष में काफी बार पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि प्रकाश की किरणों के समूह को क्या कहते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। मतलब प्रकाश का जो किरण होता है ना, इसके ग्रुप को हम लोग क्या कहते हैं। तो देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया प्रकाश स्रोत या फिर किरण पुंज या फिर प्रदीप्त या फिर प्रकीर्णन। तो फ्रेंड प्रकाश की किरणों के समूह को हम लोग क्या कहते हैं, किरण पुंज कहते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये जो किरण पुंज होते हैं ना कितने प्रकार के होते हैं, तो किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है आपका समांतर किरण पुंज, दूसरा होता है अपसारी किरण पुंज और तीसरा होता है आपका अभिसारी किरण पुंज। इसे आपको याद होना चाहिए।
चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को कहा जाता है, क्या कहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया है कोलाइड या फिर पुंज या फिर प्रकाश या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है किसी भी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को हम लोग क्या कहते हैं, कोलाइड कहते हैं। इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में गत वर्ष में काफी बार पूछा जा चुका है। यहाँ पे आप कोशिश कीजिएगा कि एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका तैयारी काफी अच्छी तरीके से चल रही है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि मानव शरीर की प्रतिरोध कितना होता है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस बताना है मानव शरीर का, ठीक है। तो मानव शरीर का जो प्रतिरोध होता है ना पचास से सौ ओम के बीच होता है, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे एबल ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये जो ओमेगा होते हैं, जो ओम होते हैं ना, ये किसका ऐसा मात्रक होते हैं, तो प्रतिरोध का ऐसा मात्रक क्या होते हैं, ओम होते हैं। चलिए बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि किसी बल्ब से 220 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि फिलामेंट का प्रतिरोध होगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसको हम लोग फटाफट से सोल्व करते हैं। तो यहाँ पे जो जो डाटा दिया गया है ना इसको एक बार उतार लेते हैं। तो यहाँ पे वोल्टेज का मान दिया गया है जिसको हम लोग भी के द्वारा दिखाएंगे, 220 वोल्ट दिया गया, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट का मान कितना दिया गया, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, आई कहते हैं। आई का मान यहाँ पे दो एम्पियर दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है कि प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस पूछ रहा है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला जानते हैं, आर बराबर क्या होता है दोस्तों, वी बटे आई होता है, ओम के नियम के द्वारा, ठीक है। ओम के नियम से क्या होता है, आर बराबर वी बटे आई। तो यहाँ पे देख सकते हैं वी का मान दोस्तों बीस हो जाएगा बटे और आई यानी कि इलेक्ट्रिक करंट का मान यहाँ पे दो दिया गया, ये कटेगा तो कितना हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रेजिस्टेंस यानी कि यहाँ पे प्रतिरोध निकल के आ चुका है एक सौ दस ओम, जो कि यहाँ पे बी ऑप्शन में दिया गया है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध होगा, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखिएगा जब भी प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ते हैं जो तुल्य प्रतिरोध होता है ना वो आपका क्या होता है वही आपको बताना है, ठीक है, वही आपको बताना है, काफी इंपॉर्टेंट है भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं जब भी आर प्रतिरोध होता है और यहाँ पे देख सकते हैं आर ओम प्रतिरोध होता है और यहाँ पे एन ओम प्रतिरोध होता है, इसको हम लोग क्या करेंगे, समांतर क्रम में जोड़ेंगे, जो तुल्य प्रतिरोध होगा ना दोस्तों क्या होगा, एन आर हो जाएगा, ठीक है, इसे आपको याद होना चाहिए।
चलिए बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि ओम के नियम निहित है। तो यहाँ पे ओम का नियम क्या कहता है, V बराबर I R कहता है, ठीक है। V बराबर क्या होता है, I R होता है, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि विद्युत धारा की प्रबलता का ऐसा ही मात्रक है। तो यहाँ पे विद्युत धारा की प्रबलता का ऐसा ही मात्रक क्या होते हुए आपको बताना है। तो यहाँ पे एम्पियर है या फिर वोल्ट होते हैं या फिर ओम होते हैं या फिर जूल होते हैं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट का जो प्रबलता होता है ना इसका ऐसा ही मात्रक क्या होते हैं वही आपको बताना है। तो एम्पियर होते हैं। और दोस्तों एम्पियर विद्युत धारा का भी ऐसे ही मात्रक होते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों विद्युत विभव या विभवांतर का ऐसे मात्रक क्या होते हैं, वोल्ट होते हैं। और विद्युत ऊर्जा का ऐसे मात्रक क्या होते हैं, जूल होते हैं। और प्रतिरोध का ऐसे मात्रक क्या होते हैं, ओम होते हैं। चलिए बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आप कोशिश कीजिएगा कि एक एक क्वेश्चन का आंसर लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करने वाला जो डिवाइस होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, जनित्र, जिसको हम लोग जनरेटर कहते हैं। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि निर्गत किरण और अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो निर्गत किरण और अभिलंब के बीच बने कोण को हम लोग क्या कहते हैं, निर्गत कोण कहते हैं। क्या कहते हैं, निर्गत कोण। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड जो भी विद्यार्थी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आज की इस क्लास में हम लोग जो क्वेश्चंस को लेकर आ चुके हैं ना ये सभी प्रश्न 2023 के लिए रामबाण हो सकता है, ठीक है। इसलिए एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लेना है। और जो भी प्रश्न अगर आपको याद ना होना तो प्लीज दोस्तों उस प्रश्न को नोट कर सकते हैं या फिर इसका पीडीएफ जो है ना हम अपने वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट दे देंगे, वहां से आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। तो फ्रेंड प्रश्न देख रहा है कि एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता होगी। तो यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे दिया गया है लेंस कौन सा उत्तल लेंस है और इसकी जो फोकस दूरी है ना दोस्तों एक मीटर है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि लेंस की क्षमता होगी। तो चलिए इसको हम लोग फटाफट से शानदार तरीके से सोल्व करते हैं। जब भी लेंस की क्षमता पूछे पी का मान तो आपको क्या करना है दोस्तों, देखिएगा यहाँ पे आपको एक एक पर्सन जो है ना लाइव प्रूफ के साथ बता रहे हैं। पी बराबर क्या होता है, लेंस की क्षमता बराबर क्या होता है, एक बटे एफ होता है। और ये एफ यानी कि फोकस दूरी किसमें होना चाहिए, मीटर में होना चाहिए। तो चलिए एक बटे यहाँ पे फोकस दूरी यहाँ पे दिया गया है एक मीटर, तो यहाँ पे एक मीटर लिख सकते हैं। तो एक बटे एक कहने का अर्थ होता है एक डाइओप्टर, ठीक है। और यहाँ पे लेंस कौन सा है, उत्तल लेंस है, और उत्तल लेंस की क्षमता क्या होती है, धनात्मक होती है। इसीलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि मानव नेत्र के लिए दृष्टि का अस्तित्व होता है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड है कोई भी ऑब्जेक्ट को अगर आप देख रहे हैं कंटिन्यू और यहाँ वो ऑब्जेक्ट जो है ना हट जाता है तो आपके आंख में जो है ना वो उस ऑब्जेक्ट का जो है ना एक बटे दस सेकंड तक प्रतिबिंब बने रहता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक बटे दस सेकेंड, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों हमारी आंख एक बार में पाँच सौ छिहत्तर मेगा मेगापिक्सल एरिया को कवर कर सकता है, ठीक है, इसे आपको याद होना चाहिए। अब चले फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि किस दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ दीर्घ दृष्टि दोष के निवारण के लिए या फिर निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए या फिर अबिंदुकता के लिए या फिर जरा दृष्टि दोष के लिए। तो फ्रेंड आपको हम बार बार बताए हैं जो भी व्यक्ति निकट दृष्टि दोष से पीड़ित होता है ना तो उस व्यक्ति को अवतल लेंस से बने चश्मे का उपयोग करना पड़ता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि दूर दृष्टि वाले मनुष्य के चश्मे में होता है, तो जो भी व्यक्ति दूर दृष्टि दोष से पीड़ित होता है ना तो उस व्यक्ति को आ, कौन सा चश्मा दिया जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं उत्तल लेंस से बने चश्मे का प्रयोग किया जाता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो है ना आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है, क्या होता है। जब भी शॉर्ट सर्किट होता है तो उस समय सर्किट में जो इलेक्ट्रिक करंट का जो वैल्यू होता है ना दोस्तों बहुत अधिक बढ़ जाता है। क्या होता है, बहुत अधिक बढ़ जाता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि गोबर गैस एक प्रकार की है। तो यहाँ पे आपको बता देते हैं दोस्तों जो गोबर गैस होते हैं ना यह एक प्रकार का प्राकृतिक गैस होते हैं। क्या होते हैं, प्राकृतिक गैस, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो है ना मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो प्रश्न को देखिएगा, प्रश्न एक रहा है कि कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है, काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गुजरात राज्य में, या फिर कर्नाटक राज्य में, या फिर राजस्थान राज्य में, या फिर महाराष्ट्र में। तो फ्रेंड जो कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र है ना ये कौन सा राज्य में स्थित है, तो कर्नाटक राज्य में स्थित है, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि किसी वस्तु का आवर्धित प्रतिबिंब बनता है तो कौन सा दर्पण में जो है ना किसी भी वस्तु का बड़ा आवर्धित करने का मतलब होता है बड़ा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो फ्रेंड हम आपको बार बार बताए हैं जो अवतल दर्पण होते हैं ना इसमें कैसा प्रतिबिंब बनता है तो बड़ा बनता है, यानी कि आवर्धित प्रतिबिंब बनता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि हजामत बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो देखिएगा दोस्तों जिस दर्पण से हजामत बनाया जाता है ना तो वो दर्पण कौन सा होता है, अवतल दर्पण होता है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे देखिएगा जो भी व्यक्ति निकट दृष्टि दोष से पीड़ित होता है ना तो वह व्यक्ति अवतल लेंस से बने चश्मे का प्रयोग करके उस दृष्टि दोष को संशोधित किया जा सकता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि काफी इंपॉर्टेंट है कि धारा मापने के यंत्र को क्या कहते हैं। तो फ्रेंड जिस भी डिवाइस से इलेक्ट्रिक करंट को मापा जाता है ना तो वो वह डिवाइस कौन सा होता है, उस डिवाइस का नाम होता है क्या, अमीटर या फिर वोल्ट मीटर या फिर कूलाम या फिर एम्पियर। तो एक एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना, इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका तैयारी काफी अच्छी तरीके से चल रही है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा जिस भी डिवाइस से इलेक्ट्रिक करंट का को मापा जाता है यानी कि धारा को मापा जाता है तो वो क्या होता है, अमीटर होता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों विभवांतर मापने वाले यंत्र का नाम क्या होते हैं, वोल्ट मीटर होते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है। तो यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ दिष्ट धारा या फिर प्रत्यावर्ती धारा या फिर दोनों धाराएं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है जो डायनेमो होते हैं ना, डायनेमो से किस किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है, तो यहाँ पे देख सकते हैं दिष्ट धारा भी प्राप्त होती है और प्रत्यावर्ती धारा भी प्राप्त होती है, यानी कि दोनों प्रकार की धाराएं प्राप्त होती है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपको बताना है कि आवेश का मात्रक है। तो फ्रेंड जो आवेश होते हैं ना इसका ऐसे मात्रक क्या होते हैं वही आपको बताना है, तो कूलम होते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी, यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चले फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। तो फ्रेंड नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत जो है ना क्या क्या है वही आपको बताना है। तो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत क्या होते हैं जो कभी भी समाप्त नहीं होगा, ठीक है।
जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं नाभिक की ऊर्जा, सौर ऊर्जा, कोयले से प्राप्त ऊर्जा या फिर प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा। तो इसका जो भी राइट आंसर लगता है ना तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको पता होना चाहिए जो सौर ऊर्जा होते हैं ना, यानी कि जो सोलर एनर्जी होते हैं, ये कभी भी समाप्त नहीं होगी, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनके अलावा आप देख सकते हैं जो नाभिकीय ऊर्जा होते हैं और कोयले से प्राप्त ऊर्जा और प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा, ये तीनों ऊर्जा ऐसी ऊर्जा है जो कभी ना कभी समाप्त होगा ही। इसीलिए तीनों यह एक प्रकार का क्या हो गया, अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत का उदाहरण हो गया, ठीक है। लेकिन जो सोलर एनर्जी होते हैं, जो सौर ऊर्जा होते हैं ना, ये नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत आते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे हम जितने भी क्वेश्चंस को बता रहे हैं ना, काफी सारे प्रश्न हम पिछले क्लास में पढ़ा, पढ़ा चुके हैं। तो प्रश्न को देखिएगा, यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि एक साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है। तो आपको पता होना चाहिए जो प्रिज्म होते हैं ना, यह एक प्रकार का पारदर्शी शीशा होता है जिसका दो सतह त्रिभुजाकार होते हैं तथा तीन सतह चतुर्भुजाकार होते हैं। तो टोटली यहाँ पे प्रिज्म में अगर सतह देखा जाए तो प्रिज्म में कितने सतह हो जाएगा, पांच सतह हो जाएगा। कितने सतह हो जाएगा, पांच सतह। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, प्रश्न एक रहा है कि विद्युत बल्ब के फिलामेंट में किस तत्व का उपयोग होता है, यानी कि जो इलेक्ट्रिक करंट का जो इलेक्ट्रिक बल्ब होते हैं ना, उसका जो फिलामेंट होते हैं उसमें किस तत्व का उपयोग होता है। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए उसमें जो है ना टंगस्टन एलिमेंट का उपयोग किया जाता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जितने भी हीटिंग एलिमेंट होते हैं तो उसमें जो है ना नाइक्रोम तत्वों का उपयोग किया जाता है, इसे आपको याद होना चाहिए। जैसे कि हीटर हो गया, हीटर में किसका उपयोग किया जाता है, किस तत्व का उपयोग किया जाता है, तो नाइक्रोम का उपयोग किया जाता है। चलिए बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, यानी कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किसके द्वारा किया जाता है, पुतली के द्वारा या फिर दृष्टि पटल के द्वारा या फिर पक्ष्माभी मांसपेशियों के द्वारा या फिर परितारिका के द्वारा। तो फ्रेंड अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में जो परिवर्तन किया जाता है ना, पक्ष्माभी पेशियों के द्वारा किया जाता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि अवक्ष अवक्षेपण अभिक्रिया से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है। तो अवक्षेपण अभिक्रिया से जो है ना किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है, विलेय या फिर अविलेय या फिर दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड अवक्षेपण अभिक्रिया से जो है ना अविलेय प्रकार का लवण प्राप्त किया जाता है, यानी कि प्राप्त होता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों बेकिंग सोडा का जो रासायनिक यानी कि केमिकल नेम क्या होते हैं वही आपको बताना है। तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होते हैं। क्या होते हैं? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होते हैं। इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, N A H C O three कहते हैं। रासायनिक सूत्र ये हो गया आपका सो, बेकिंग सोडा का, ठीक है, इसे आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि अयस्क से धातु का निष्कर्षण तथा उसका परिष्करण कर उपयोग बनने के प्रक्रम को क्या कहते हैं। तो यहाँ पे धातुवी, यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ धात्विकी या फिर धातुक्रम या फिर धातुशाला या फिर इनमें से कोई नहीं। काफी इंपॉर्टेंट है। तो अयस्क से धातु का निष्कर्षण तथा उसका परिष्करण कर उपयोगी बनाने के प्रक्रम को हम लोग क्या कहते हैं, धातुक्रम कहते हैं। काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न को यहाँ पे बता रहे हैं। तो फ्रेंड प्रश्न को देखिएगा ध्यान से, क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार का अभिक्रिया का उदाहरण है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका उष्मा शोषी या फिर उष्मा क्षेपी या फिर उभयगामी या फिर प्रतिस्थापन। तो फ्रेंड जो साग सब्जी होते हैं ना इसको विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया के अंतर्गत आते हैं, तो उष्मा क्षेपी रासायनिक अभिक्रिया के अंतर्गत आते हैं। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है। काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बता देते हैं जो एन ओ टू और ओ टू होते हैं यानी कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन जो होते हैं ना, ये एक ऐसा उत्पाद है जो लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर ही प्राप्त होता है। यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सही है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सही है। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ है N A two C O three ten H two O, यानी कि जो धोवन सोडे होते हैं ना इसमें कितने अणु जल होते हैं, दस अणु जल होते हैं। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है। तो फ्रेंड है यहाँ पे विजातीय यौगिक पहचाना है। तो यहाँ पे प्लास्टर ऑफ पेरिस एक प्रकार का क्या है दोस्तों, विजातीय यौगिक है, इसे आपको याद होना चाहिए। और जिप्सम को गर्म करने पर किसकी प्राप्ति होती है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस की प्राप्ति होती है, साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड यहाँ पे पीएच विलयन में यहाँ पे अगर देखा जाए क्षारक विलयन का मान कौन देगा, जिस जिस भी विलयन के पीएच का मान सात से ज्यादा हो, तो यहाँ पे सात से ज्यादा किस कौन सा ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन डी में आपका दिया गया है तेरह। तेरह एक प्रकार का क्या दोस्तों, यह विलयन जो है ना क्या होते हैं कि क्षारक विलयन का मान देगा, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह विजाति यह वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको याद रखिएगा दोस्तों, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से जब इलेक्ट्रिक करंट को प्रवाह किया जाता है और यह वियोजित होकर क्या बनाते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, तो यह इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं वही आपको बताना है। तो क्लोर क्षार अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लोर क्षार अभिक्रिया, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट। क्या कराएगी यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे अधातु पूछ रहा है तो ब्रोमीन हो जाएगा। ब्रोमीन एक प्रकार का क्या होता है दोस्तों, अधातु होते हैं जो कमरे का टेम्परेचर पर क्या होते हैं, लिक्विड फॉर्म में पाए जाते हैं, यानी कि द्रव अवस्था में पाए जाते हैं। और जो पारा होते हैं ना, धातु होते हैं जो कमरे के ताप पे द्रव अवस्था में पाए जाते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सीसा और टिन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया सोल्डर या फिर स्टील या फिर गन मेटल या फिर उपधातु। तो फ्रेंड है सीसा और टिन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं वही आपको बताना है। तो सोल्डर कहते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है। तो चाकू से हम लोग किसको काट सकते हैं इजीली, तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया लिथियम को या फिर कैल्शियम को या फिर कॉपर को या फिर आयरन को। तो फ्रेंड हम आपको बार बार बताते हैं जो लिथियम होते हैं और जो सोडियम होते हैं और जो पोटेशियम होते हैं ना, ये तीनों एलिमेंट को हम लोग क्या कर सकते हैं, चाकू से इजीली काट सकते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एथिलीन में कार्बन कार्बन के बीच दो आबंध मौजूद है। तो एथिलीन के कार्बन कार्बन के बीच कितने आबंध मौजूद होते हैं, दो आबंध मौजूद होते हैं। वो दो आबंध का नाम बताना है। तो एक सिग्मा होते हैं और एक पाई आबंध होते हैं, यानी कि दो ही आबंध होते हैं इथिलीन के कार्बन कार्बन के बीच, ठीक है, एक सिग्मा और एक पाई, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम लोग जो है ना फाइनली क्लास टेन के क्लास टेन के साइंस का यहाँ पे एक फाइनल मॉडल सेट को देख चुके हैं, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट मॉडल सेट है। तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा दोस्तों, ये जो 40 परसेंट का जो मॉडल सेट बताया ना, तो 40 परसेंट में से आपको पहले से कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था, इसका जवाब जो है ना आपको इसी वीडियो में फटाफट से कमेंट करके बता देना है। और इनके साथ साथ ये एस डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर क्या लगता है, इसका भी जवाब आपको इसी वीडियो में कमेंट करके बता देना है कि लाल रक्त कणिकाओं को लाल कौन बनाते हैं, तांबा के यौगिक या फिर लोहा के यौगिक या फिर लवण के यौगिक या फिर इनमें से सभी। तो इसका आंसर जो भी लगता है ना तो जल्दी से जाइए दोस्तों हमें फटाफट से कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट से मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कर लीजिए। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. Simply इस नंबर को सेव करना है और आपको बोलना है कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। तो फिर मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू.